सज्जनों और देवियों, आज मैं मेरा उत्तरार्ध भाषण आपके समक्ष रजू करूँगा। इस बात पर ध्यान देना आवश्यक है कि मुद्दा केवल सूचना और विचारों के आगे प्रसारित करने की स्वतंत्रता का ही नहीं है, बल्कि यहाँ सवाल ऐसी सूचना और विचारों का पता लगाने के अधिकार की संवैधानिक गारंटी का ही है।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
समकालीन समाज में अपनी राय व्यक्त करने की स्वतंत्रता ही अब काफ़ी नहीं है। सूचना की सामाजिक भूमिका के कारण तथा लोकतांत्रिक समाज की आवश्यकताओं के कारण सूचना और विचारों का पता लगाने और प्राप्त करने के प्रत्येक व्यक्ति के अधिकार की रक्षा होनी चाहिए। यह अधिकार सूचना प्रसारित करने के अधिकार का ही सहगामी है। इसीलिए International Covenant of Civil and Political Rights के अनुच्छेद 19 में सूचना और विचारों का पता लगाने और उन्हें आगे प्रसारित करने संबंधी दोनों अधिकारों की बात कही गई है। इसी प्रकार European Convention of Human Rights के अनुच्छेद 10 में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में न केवल सूचना प्रसारित करने का ही अधिकार शामिल है, बल्कि इसमें सूचना और विचारों का पता लगाने का अधिकार भी शामिल है। European Court of Human Rights ने एक मामले में यह विचार व्यक्त किया कि यह अधिकार वक्ता की मर्जी पर निर्भर है। कोर्ट ने इस मामले में यह फैसला दिया कि सूचना प्राप्त करने की स्वतंत्रता का अधिकार मूल रूप से सरकार को किसी एक व्यक्ति पर ऐसी सूचना प्राप्त करने का प्रतिबंध लगाने से रोकता है जिसे दूसरे प्रसारित करने के इच्छुक हो। दूसरे शब्दों में, अनुच्छेद 10 सरकारी विभाग या एजेंसी से कोई शासकीय सूचना प्राप्त करने का अधिकार नहीं देता है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इससे ऐसा लगता है कि सूचना प्राप्त करने के अधिकार में सूचना का पता लगाने का लगाने का अधिकार शामिल नहीं है, लेकिन यह ध्यान देने की बात है कि यूरोपियन कोर्ट का यह निर्णय अनुच्छेद 10 की विशिष्ट भाषा पर आधारित था, जिसमें International Covenant of Civil and Political Rights के अनुच्छेद 19 से भिन्न वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकारों के एक जरूरी हिस्से के रूप में सूचना का पता लगाने के अधिकार विशिष्ट रूप से शामिल नहीं है। फिर भी मेरा मंतव्य है कि यूरोपियन कोर्ट ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की कुछ संकुचित और बंधी हुई व्याख्या की है।
यह भी ध्यान देने की बात है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के हिस्से के रूप में सूचना और विचारों का पता लगाने के अधिकार को International Covenant of Civil and Political Rights के अनुच्छेद 19 में स्पष्ट मान्यता दी गई है। The right of information is specifically included. लेकिन सूचना का पता लगाने के अधिकार का न तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 एक क में है और न ही European Convention of Human Rights के अनुच्छेद 10 में विशिष्ट रूप से उल्लेख किया गया है। अतः प्रश्न यह उठता है कि क्या अनुच्छेद 19 एक क के अंतर्गत संबंधित व्यक्ति को सूचना प्राप्त करने का अधिकार है? एक विचार यह होता, एक विचार यह है कि सूचना प्राप्त करने के अधिकार में आमतौर पर सभी सुगम्य स्रोतों से सूचना का पता लगाने का अधिकार भी शामिल है, लेकिन इस अधिकार का यह अर्थ नहीं है कि प्राधिकारी इस आधार पर सूचना मुहैया कराने के लिए बाध्य होंगे। वह एक विचार है। एक अन्य विचार जिसका कानूनविदों ने समर्थन किया है और जिसमें मैं भी सहमत हूँ, यह है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 एक क के तथा European Convention of Human Rights के अनुच्छेद 10 के उद्देश्यों और प्रभाव को महत्व देते हुए सूचना प्राप्त करने का अधिकार साफ तौर पर इस प्रावधान में शामिल है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, International Covenant of Civil and Political Rights के अनुच्छेद 19 में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के एक हिस्से के रूप में सूचना प्राप्त करने का अधिकार शामिल है। अतः ऐसा लगता है कि देश के न्यायालय अनुच्छेद 19 एक क के अंतर्गत वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के विस्तार और क्षेत्र की व्याख्या करते हुए International Covenant of Civil and Political Rights का अनुच्छेद 19 से संबंध अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार मानदंडों पर ध्यान दे सकते हैं और सूचना का पता लगाने का अधिकार, सूचना प्राप्त करने का अधिकार, दूसरे शब्दों में सूचना जानने का अधिकार की व्याख्या कर सकते हैं। राष्ट्रमंडल सचिवालय जो कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट के कहने पर मेरी अध्यक्षता में फरवरी 1988 में बेंगलोर में हुई दक्षिण एशियाई और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के मुख्य न्यायाधीशों की न्यायिक वार्ता में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकारों के मानदंडों का सही अर्थ में अंतर्राष्ट्र अंतर अंतर्राष्ट्रीयकरण करने के उद्देश्य से उक्त व्याख्या का जोरदार समर्थन किया गया।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग
Internalization of international domestic international human rights norms, how they can be incorporated in internal domestic jurisprudence. वास्तव में मैंने एसपी गुप्ता बनाम यूनियन ऑफ India मामले में, जो अब न्यायाधीश की नियुक्ति और स्थानांतरण के मामले के रूप में जाना पा, पा, जाना जाता है, अपना निर्णय देते हुए यह टिप्पणी की थी कि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार से सूचना का अधिकार स्वतः ही उत्पन्न होता है और यह उसी का एक हिस्सा है जो उसी में समाहित है। सूचना का प्राप्त करना अथवा सूचना तक पहुंचने का अधिकार वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का एक अति अति आवश्यक तत्व है। वास्तव में वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का तथा विशेष रूप से प्रेस की आज़ादी का सारा प्रभाव ही समाप्त हो जाएगा यदि प्रेस की पहुंच सूचना तक, खास तौर पर सरकार के पास सुरक्षित सूचना तक नहीं हो पाती है। मैं बताना चाहता हूं कि मेरे विचार से लोकतंत्र का अर्थ मात्र यह नहीं है कि प्रत्येक पांच वर्ष की अवधि की समाप्ति पर प्रतिनिधियों का चुनाव कर लिया जाए। वास्तव में इसका तात्पर्य यह है कि सभी स्तरों पर लोकतांत्रिक प्रक्रिया में आम लोगों की भागीदारी हो। लोगों के जीवन पर असर डालने वाले सभी प्रमुख फैसले फैसलों से लोग स्वयं जुड़े। There must be a participatory democracy. लेकिन ऐसा तब तक नहीं हो सकता जब तक कि उन्हें सूचना सू, सूचना के अधिकार एवं जानकारी का अधिकार प्राप्त नहीं हो जाता।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं मानता हूं कि सूचना का अधिकार अथवा सूचना तक पहुंचने का अधिकार लोकतांत्रिक जीवन की बुनियाद है। वस्तुतः इस अधिकार के मुक्त और अबाध प्रयोग के बिना वास्तविक लोकतंत्र कारगर तरीके का कारगर तरीके से काम नहीं कर सकता। अमेरिका में इस विचार को मान्यता प्राप्त है, इसलिए उस देश में लोगों के लिए सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम मौजूद है, फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट। यह अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ में पारित किया गया पारित किया गया था और उन्नीस सौ चौहत्तर में इसमें भारी संशोधन किया गया तथा रक्षा, विदोष, विदेशों से संबंध, विदेशों से संबंध, आंतरिक कार्मिक नियम और प्रक्रिया, गोपनीय सलाह, निजी गोपनीयता, कानून लागू करने के लिए जांच पड़ताल, बैंक तथा अन्य वित्तीय संस्थाएं, पेट्रोलियम स्रोतों का विकास, व्यावसायिक गोपनीयता तथा अन्य कोई कानूनी राय से अनिवार्य गोपनीयता के छूट संबंधी नौ क्षेत्रों को छोड़कर सरकारी रिकॉर्ड तक जनता की पहुंच के अधिकार की पुष्टि कर दी गई। अमेरिका का कानून उन कानूनों के समान ही है जो Sweden, Denmark, Norway, Austria, France, Netherlands, Australia, Canada और न्यूजीलैंड जैसे देशों में विद्यमान है। इन सभी देशों के कानूनों में तीन बुनियादी विचारणीय बातें हैं। एक, शासकीय सूचना और सरकारी रिकॉर्ड तक पहुंचना का अधिकार होना चाहिए और इसके लिए लोगों से यह पूछताछ न की जाए कि यह जानकारी उन्हें क्यों चाहिए। इसकी बजाय नियंत्रक सिद्धांत यह है कि सूचना देना सरकार का कर्तव्य है।
Akashvani की
ख, छूट केवल राष्ट्रीय सुरक्षा और निजी गोपनीयता के जैसे विशिष्ट और स्वतः स्पष्ट क्षेत्रों तक ही सीमित रखी जाए और ग, अनुरोधों को स्वीकार करने की कोई विशिष्ट समय सीमा निर्धारित होनी चाहिए तथा मनाही के विरुद्ध निष्पक्ष प्राधिकारी के पास अपील करने का ऑटोमेटिक अधिकार होना चाहिए। लेकिन भारत सहित तीसरी दुनिया के अनेक देशों में सरकार की, चाहे उसका राजनीतिक रंग कुछ भी हो, यह प्रवृत्ति हमेशा रही है कि लोगों से ऐसी हालत में सूचना अवश्य छिपाई जाए जब सूचना के खुलने से सरकार सरकार को नुकसान पहुंचने की आशंका हो। इसके अतिरिक्त सत्तारूढ़ राजनीतिकों के हाथ में सूचना को रोक कर रखना तथा उपयुक्त समय पर यह सूचना जारी कर देना एक शक्तिशाली हथियार है और इन राजनीतिक व्यक्तियों का सत्ता में बने रहना उनकी इस शक्ति पर निर्भर करता है। इसलिए यह असामान्य सा नहीं लगता कि जब किसी नागरिक द्वारा कोई सूचना प्रकट करने की मांग की जाती है तो सरकार किसी मामूली से बहाने पर ही शासकीय गुप्त बात अधिनियम जैसे पुराने और एंटिक्वेटेड कानून का सहारा लेती है, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट।
इस संबंध में मैं यहाँ कुछ एक उदाहरण देना चाहता हूँ। राजनीतिक दलों को मिलने वाले विदेशी धन के स्रोत और मात्रा के संबंध में गृह मंत्रालय के लिए आसूचना ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट, शाह आयोग द्वारा खुला किए गए अत्याचारों को फिर न होने देने के उद्देश्य से इंटेलिजेंस ब्यूरो और केंद्रीय जांच ब्यूरो के सुधारों के संबंध में एलपीसी समिति की रिपोर्ट तथा श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या पर ठक्कर आयोग की रिपोर्ट जो अब प्रकाशित हुई है, इत्यादि सभी रिपोर्टों को गुप्त रख लिया गया था।
Akashvani समाचार की रिकॉर्डिंग।
हालांकि जनता के लिए इनसे अवगत होना इसलिए बहुत ज़रूरी था कि यह वह देख पाती कि सरकार या उसकी एजेंसियां देश को कैसे चला रही है, ताकि वह अपने प्रतिनिधियों प्रतिनिधियों के माध्यम से इस बारे में समय पर ही अथवा चुनावों के दौरान कुछ उपचारात्मक उपाय कर, कर सकती है। बिन शाश्वत मूल्यों ने जिन जिन शाश्वत मूल्यों ने हमें विदेशी शासन से मुक्ति के लिए संघर्ष करने को उत्प्रेरित किया था, यह उनसे पुनः उलट स्थिति है। खेद की बात तो यह है कि विरासत में मिले उपनिवेशिक ढांचे को नष्ट करने की बजाय हमने इसे अपना लिया, इसका पुनर्निर्माण किया तथा सूचना से अवगत होने की स्वतंत्रता को कोई विशेष महत्व प्रदान नहीं किया। यह जानना जरूरी है कि लगभग 100 वर्ष से भी पहले संधि वार्ता, ट्रीटी नेगोशिएशंस की कुछ बातें समाचार पत्रों को पहले से ही पता चल जाने के परिणाम स्वरूप ब्रिटेन ने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट 1882 नामक कानून बनाया था। सन 1911 में किसी एक ही दिन में एक ही दिन में इसे व्यापक रूप से संशोधित कर अस्थायी उपाय के रूप में लागू कर दिया गया। युद्ध के आसार होने के कारण उस समय भय और आशंका का वातावरण बना हुआ था। ब्रिटेन के कानून बनाने के लंबे इतिहास में यही एक विधान ऐसा है जिसके तीनों पाठ मात्र 30 मिनट में पूरे करके इसे पारित कर दिया गया।
Akashvani
भारत में आपात स्थिति के दौरान पारित किए गए कुछ कठोर कानूनों द्वारा भी इस रिकॉर्ड को तोड़ा नहीं जा सकता। यह जानना यह यह जानना चाहिए कि इंग्लैंड में अब ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में एक ऐसा संशोधन लाने का विचार गया है जिसके द्वारा उसका कैच ऑल सेक्शन दो को नई धारा में बदला जाएगा जो इस समय इस कानून को बिगाड़े हुए हैं।
ब्रिटिश सरकार ने इस संबंध में एक श्वेत पत्र जारी किया है और इसका विचार युक्त कानून में ऐसा परिवर्तन करने का है जिसके द्वारा केवल उस सूचना को प्रकट करने पर रोक होगी जिसे जनहित में हानिकर समझा जाएगा। प्रारंभ में वर्ष उन्नीस सौ उन, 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 1979 में ब्रिटिश सरकार ने एक नई धारा दो पेश करके करने का प्रस्ताव रखा था, जिसमें यह व्यवस्था थी कि मंत्री यह फैसला करेगा कि देश की सुरक्षा के लिए क्या हानिकारक है, हानिकर है। लेकिन अब नए प्रस्तावित विधान में मंत्री के इस प्रमाण पत्र की कोई अहमियत नहीं होगी। अब यह फैसला करना कि तथा कि क्या सूचना का प्रकट, प्र, प्रकटीकरण हानि, हानिकर होगा, वो न्यायालयों की जिम्मा, जिम्मेदारी होगी। नए विधान में रक्षा, सुरक्षा और आसूचना, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, दूसरी सरकारों अथवा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, संगठनों से गोपनीय रूप से प्राप्त सूचना, अपराधियों के लिए उपयोगी सूचना, टेलीफोन तथा डाक और अन्य संचार साधनों संबंधी सेवा में अवरोध की कार्यवाही को नए सेक्शन दो में सीमित करने का प्रस्ताव किया गया है।
Akashvani संग्रहालय में रिकॉर्डिंग है।
सेक्शन दो का जो कैच ऑल घटक, जिसके अंतर्गत अतिसाधारण शासकीय सूचना को भी प्रकट करना अपराध माना जा सकता है, अब वैध नहीं रहेंगी। नए विधान में यह व्यवस्था करने पर भी विचार किया गया है कि यदि सुरक्षा और इंटेलिजेंस सेवा के सदस्य अपने कार्य से संबंधित कोई सूचना प्रकट कर दें तो इसे दंडनीय अपराध माना जाएगा तथा यदि सूचना आम हो चुकी हो और इसका दूसरी बार प्रकट करना हानिकारक नहीं हो सकता तो भी इसका कोई बचाव नहीं होगा। जो स्पाई कैचर केस हुआ था उसके बारे में in order to negative the effect of that ये, ये संशोधन लाने का प्रयास किया गया था। वैसे तो प्रस्तावित विधान ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के उपबंधों को उदार बनाता लगता है, लेकिन यह उदारीकरण उस स्थिति में पत्रकारों की जनहित संबंधी सुरक्षा को स्वीकार नहीं करता जब वे किसी थोड़ा धोखाधड़ी या अपराध को प्रकट कर रहे हो, कर रहे हों। इंग्लैंड में आलोचकों द्वारा इस बात की और भी, और भी ध्यान दिलाया गया है कि नए विधान के प्रस्तावित उपबंध संचार माध्यम पर प्रतिकूल प्रभाव डालेंगे, क्योंकि किसी प्रकार को निषेध श्रेणी से संबंधित कोई लेख प्रकाशित करने पर जेल भी हो सकती है और इसके लिए यह सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होगी कि कोई क्षति या नुकसान हुआ भी है। संचार माध्यम को ऐसी बात जैसे कि यूरोपियन कमीशन द्वारा सरकार को भेजी गई उस रिपोर्ट का ब्यौरा जिसमें प्रदूषण नियंत्रण
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
जैसे ईईसी नियमों का कार्यान्वित करने में सरकार की असफलता के बारे में शिकायत की गई हो, प्रकट करने पर भी मुकदमे का सामना कर पड़ सकता है। संचार माध्यम को इस बात के लिए भी अदालत में घसीटा जा सकता है कि उसने ब्रिटिश सरकार को ईईसी द्वारा भेजे भेजे गए उन आदेशों को प्रकट कर दिया जिसमें उसे बच्चों के कपड़ों पर वैल्यू एडेड कर लगाने, अन्य कराधान करने, उपभोक्ताओं से संबंधित मामले, तेजाब की वर्षा आदि विषयों पर निर्देश निर्देश दिए गए थे। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम या विश्व या विश्व संगठन से प्राप्त प्रगति संबंधी रिपोर्ट भी इसी श्रेणी में आती है। यदि कोई पत्रकार किसी ऐसे व्यक्ति का नाम सूचित कर देता है जिसका टेलीफोन गलती से टैप कर दिया गया हो, तो उस बेचारे को दो वर्ष की जेल तक हो सकती है। किसी भूतपूर्व सुरक्षा अधिकारी द्वारा भी कोई सूचना प्रकट करना अपराध माना जाएगा और वह यह दलील नहीं दे सकता कि वह तो केवल उस मामले के बारे में बता रहा था जो दर्शकों पहले संवेदनशील था। अतः यह महसूस किया जा सकता है कि यद्यपि सेक्शन दो सो कैच ऑल का प्रभाव हटाकर नए विधान में कुछ उदारता दर्शाई गई गई है, लेकिन अन्य कई कारणों से इस विधान में गिरावट ही आई है। लेकिन जब तक यह नया विधान कानून नहीं बन जाता, तब तक 1911 में अस्थायी उपाय के रूप में बना कानून ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट ही प्रभावी रहेगा। ये परिस्थिति इंग्लैंड में है। भारत का शासकीय गुप्त बात अधिनियम 1923 वर्ष 1911 के ब्रिटिश एक्ट के ही नकल है, सिवाय इसके कि भारत के अधिनियम में अपराधों की सजा और भी ज़्यादा कठोर है।
ये Akashvani रिकॉर्डिंग।
ऐसा होने का स्पष्ट कारण यह है कि इस अधिनियम को बनाने वाले अंग्रेजों ने यह कानून अपने उपनिवेशिक दासों के लिए बनाया था। वस्तुतः यह खेद की बात है कि जहां एक और ब्रिटेन में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर जोरदार वाद विवाद हो रहा हो, वहीं दूसरी ओर भारत में इस बारे में कोई चर्चा सुनाई नहीं पड़ती। अब चर्चा हुई है पर उसके ऊपर कुछ कार्यवाही नहीं हो हो रही है। शासकीय गुप्त बात अधिनियम एक अपवित्र कानून है। यह खुली सरकार के रास्ते में सबसे बड़ी बाधा है और इसमें अवश्य ही संशोधन होना चाहिए ताकि इसे संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क की ज़रूरत के अनुरूप बनाया जा सके। जहां तक ब्रिटिश एक्ट का संबंध है, एक अंग्रेज जज को यह कहना पड़ा, यह बात भारत के अधिनियम के बारे में भी लागू होती है कि इसमें से कैच ऑल सेक्शन दो को हटा दिया जाना जाना चाहिए। इस सौ वर्ष से भी अधिक पुराने लोकतंत्र में लोगों के वोटों की गिनती होती है, जनता से सरकार की भीतरी कारगुजारी छिपाई जाती है, शासन की कला में किफा कि, किफ़ायत बरत, बरती जाती है और संस्थागत नैतिकता को परंपरा की दुहाई दी जाती है। तात्विक मूल्यों पर सत्ता का खेल हावी हो गया है। अनेक वर्षों तक लोग यह स्वीकार करते रहे कि एक बार चुने जाने पर शासक अपनी मर्जी के अनुसार ही जनता पर शासन करते हैं। लोगों को यह नाजुक सूचना देने से वे इनकार कर देते हैं कि उन्होंने यह सब कैसा किया।
ये Akashvani Doordarshan की रिकॉर्डिंग है।
जनहित की जनहित की आड़ में वे उसे उचित ठहराते हैं। लगभग चौरानवे वर्ष पहले थैटिस मामले केस था, मामले में हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो इंग्लैंड से सबसे बड़ी न्यायिक कोर्ट है, तो इसने प्रस्ताव की पुष्टि की थी कि जनहित से संबंधित सूचना रोकने का सम्राट को, राज्य को ऐसा विशेष अधिकार है कि जिसकी पुनरीक्षा नहीं की जा सकती। आज उस प्रस्ताव की परछाई में सरकारी कर्मचारियों के लिए यह अनिवार्य दायित्व बनाकर प्रा, प्राण फूंके जा रहे हैं कि वे गुप्त बातों को प्रकट नहीं करेंगे। लेकिन मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि मेरी चिंता राजकीय गोपनीयता के बारे में इतनी नहीं है जितनी शासक और शासित के संदेहास्पद रिश्तों के लोकर रिश्तों को रिश्तों को लेकर है। इधर एक बार चुने जाने पर सत्ताधारी ऐसा ही कहते हैं, वो लोग कहते हैं हमारा विश्वास कीजिए, आपके द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों की हमी प्रति हम उत्तरदायी रहेंगे। हम एक ऐसी सरकार की व्यवस्था करेंगे जिसमें चुनावों के जरिए प्राप्त लोकतंत्र को परिणामों की परिणामों की दक्षता के साथ जोड़ा जाएगा। लोकतंत्र के इस रूप में निश्चित समय के बाद वोट डालने के सिवाय जनता के पास कोई और शक्ति नहीं होती तथा यह व्यवस्था, जैसा कि एक भूतपूर्व लॉर्ड चांसलर ने इसके बारे में कहा था, एक निर्वाचित तानाशाही, इलेक्टेड डिक्टेटरशिप बन जाती है। जनता मूक दर्शक बनकर रह जाती है और आज राजकाल में अपनी सक्रिय भागीदारी खो देती है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लेकिन प्रश्न ये उठते हैं, क्या सरकार की भीतरी कारगुजारियों का लोगों को पता नहीं लगना चाहिए? सरकार की व्यवस्था को कैसे जिम्मेदार बनाना चाहिए और इसका तरीका क्या है? How to make the government accountable to the people.
अतः इस प्रकार भागीदारी और भागीदारी की मांग उत्पन्न होती है। सूचना का अधिकार महत्वपूर्ण बन जाता है। केवल इसी के माध्यम से लोग लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भागीदार बन सकते हैं, वास्तविक राजनीतिक शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं तथा राजनीति में निर्जीव वस्तु की बजाय सजीवकर्ता की भूमिका भूमिका निभा सकते हैं। The people become the subject of politics instead of becoming the object of politics. इस बात के तीन विभिन्न कारण हैं कि लोकतंत्र में किसी नागरिक को सरकार के कामकाज के बारे में सूचना का पता लगाने और उसे प्राप्त करने का अधिकार क्यों होना चाहिए। पहला कारण तो यह है कि कोई सरकार जो गुप्त रूप से कार्य करती है वह उसे सौंपी गई शक्ति का दुरुपयोग कर सकती है। सूचना का अधिकार कार्यकारिणी के मनमानेपन, भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद की प्रवृत्ति पर एक अंकुश की भूमिका निभाता है, क्योंकि इन सब बुराइयों का जन्म गोपनीयता है कि अंधेरे में ही होता है। इन बुराइयों को मिटाने का सर्वोत्तम उपाय यही है कि इन पर प्रकाश डाला जाए। दूसरा कारण यह है कि सरकार के स्वामित्व वाली सूचना तक पहुंच से राज्य तथा उस नागरिक के बीच असंतुलन की स्थिति को सुधारा जा सकता है, जिससे राज्य द्वारा हर प्रकार की सूचना मांगी जाती है।
Akashvani संग्रह
तीसरा और अंतिम कारण यह है कि लोकतांत्रिक सरकार का यह सार है कि जनता को उन स्थितियों के बारे में सूचित किए जाने का अधिकार होना चाहिए जिनमें उनके नाम पर फैसले किए जा रहे हैं। उसे अपने विचार व्यक्त करने का अवसर मिलना चाहिए तथा यदि कोई फैसला गलत या अविवेकपूर्ण हो तो उसे उस फैसले के खिलाफ जनमत तैयार करने का मौका मिलना चाहिए। यह सच है कि कभी अपने अहंकार में डूबी सरकार विशेष रूप से तब जबकि विधानमंडल में उसे भारी बहुमत प्राप्त हो तो जनता की राय की उपेक्षा कर सकती है, लेकिन फिर भी जनमत सरकार पर दबाव पैदा पैदा कर सकता है और उसे ठीक होने के लिए विवश कर सकता है। इस बारे में कोई संदेह नहीं है कि सरकार के फैसले और बेहतर हो और बेहतर हो सकते हैं यदि फैसले लेने की प्रक्रिया में जनता का भी सहयोग लिया जाए तथा इसमें आगे और भी सुधार हो सकता है यदि फैसले करने वालों को यह ज्ञान हो कि वे जनता के विचार के अनुरूप ही कार्यवाही कर रहे हैं।
अब जहाँ तक International Covenant of Civil and Political Rights का संबंध है, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के घटक में के रूप में संचार माध्यम की स्वतंत्रता पर कॉवेनेंट के अनुच्छेद 19 के खंड तीन में निर्धारित प्रयो, प्रयोजनों के लिए बने कानून द्वारा रोक लगाई जा सकती है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 बे उन्नीस दो में इसी प्रकार का उपबंध है, जिसके अनुसार वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की कोई बात इस अधिकार के प्रयोग पर भारत की प्रभुता और अखंडता, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों, लोक व्यवस्था, शिष्टाचार या सदाचार के हित में अथवा न्यायालय अपमान, मानहानि या अपराध उद्दीपन के संबंध में युक्तियुक्त निर्बंधन जहाँ तक कोई विद्यमान विधि अधिरोपित करती है, वहाँ तक उसके प्रवर्तन पर प्रभाव नहीं डालेंगी या वैसे निर्बंधन अधिरोपित करने वाली कोई विधि बनाने में राज्य को निवारित नहीं करेंगी।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
प्रारंभ में संविधान में लोक व्यवस्था के हित में निर्बंधन का प्रावधान नहीं था, लेकिन भारत के उच्चतम न्यायालय ने रमेश थापर के मामले में यह निर्णय दिया था कि कोई भी बात कोई भी बा, बात जो राज्य के आधार को खतरा पैदा कर करने अथवा इसे उखाड़ फेंकने के से कम हो, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में कमी करने का, क, कम, क, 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 कमी करने करने को वैध नहीं ठहरा सकती तथा लोक व्यवस्था को खतरे की आशंका की पर्याप्त कारण नहीं बन सकती। तत्पश्चात संविधान में लोक व्यवस्था के हितों में निर्बंधन के प्रावधान के लिए तदनुसार तदनुसार संशोधन कर लिया गया। लेकिन लोक व्यवस्था संबंधी इस अवरोध को अनेक न्यायविदों ने बड़ा व्यापक माना है। उनका विचार है कि इनमें कि, कि इसमें अब कुछ और नए उपाय करने की गुंजाइश हो गई है। हालाँकि इंटरनेशनल कॉवेनेंट के अनुच्छेद 19 में लोक व्यवस्था के संरक्षण को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक लगाने का उपयुक्त औचित्य माना माना गया है और इसलिए संभवतः यह दावा किया गया है कि संसद ने लोक व्यवस्था के हितों में शब्दों को डालकर वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को और ज़्यादा प्रतिबंधित करते हुए अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार मानदंडों का उल्लंघन नहीं किया है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लेकिन प्रश्न ये है कि इन शब्दों की किस प्रकार व्याख्या की जाए और की जाती है और उनका प्रयोग कैसे किया जाता है, तथा यह बात पूरी तौर पर इस न्यायिक विवेक पर निर्भर करती है कि संचार माध्यम की स्वतंत्रता सहित पाक, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के प्रतिष्ठित मूल्यों के प्रति न्यायपालिका कहाँ तक संवेदनशील रहती है। भारत के उच्चतम न्यायालय ने इन शब्दों की यथार्थ व्याख्या करते हुए संचार माध्यम के बारे में अनेक लोक व्यवस्था संबंधी कानूनी नियंत्रणों की पुष्टि की है। इन शब्दों के प्रयोग द्वारा लगाए गए प्रतिबंध के विस्तार को रामजीलाल मोदी मामले में विशेष बल मिला था। इस मामले में न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता की उस धारा की पुष्टि की थी जिसमें नागरिकों को, नागरिकों के एक वर्ग के धर्म अथवा धार्मिक विश्वासों के अनादर को उस स्थिति में भी वर्जित किया वर्जित किया था जब तत्संबंधी अप्रिय टिप्पणी ऐतिहासिक तथ्य के रूप में अथवा वैज्ञानिक अनुसंधान की भावना से या विवेचनात्मक विवेच विवेचनात्मक विश्लेषण से के तौर पर की गई वे और इससे लोक व्यवस्था में वास्तव में कोई गड़बड़ी पैदा न हुई हो। संचार माध्यम के अधिकारों की कीमत पर लोक व्यवस्था बनाए रखने की सरकारी अनिवार्यता पर टिप्पणी करते हुए न्यायालय ने कहा, लोक व्यवस्था के हित में वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के प्रयोग पर उचित प्रतिबंध लोक व्यवस्था को बनाए रखने से कहीं अधिक व्यापक है। अतः यदि कुछ गतिविधियों से लोक व्यवस्था भंग हो सकती है तो उन्हें रोकने के लिए बनाया गया कानून लोक व्यवस्था के हित में उचित प्रतिबंध लगाने वाला ही कानून माना जाएगा, चाहे कुछ मामलों में ये गतिविधियां वास्तविक रूप से बेशक लोक व्यवस्था भंग न कर रही हो। निजी तौर पर मैं नहीं समझता कि धार्मिक विश्वास तथा धार्मिक आचरण पर आधारित सामाजिक रिवाज के विवेचनात्मक मूल्यांकन को सरकार द्वारा क्यों निषेध किया जाना चाहिए। बेशक इससे संकीर्ण, अत्याधिक संवेदनशील और वैज्ञानिक नजरिया न रखने वाले व्यक्तियों द्वारा लोक व्यवस्था में गड़बड़ फैलाने की आशंका ही क्यों न हो। सरकार को लोक व्यवस्था बनाए रखने के आवश्यक उपाय करने चाहिए, नहीं वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक लगाया जाए, जो अन्यथा ऐतिहासिक तथ्यों अथवा वैज्ञानिक आलोचना की दृष्टि से अभिपुष्ट आधार की सीमा में हो।
कुछ समय पहले गुजरात में, गुजरात के एक सोशल साइंस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ऐतिहासिक अभिलेख, अभिलेखों और उपलब्ध आंकड़ों के विश्लेषणात्मक मूल्यांकन के आधार पर हिंदू धर्म के स्वामी नारायण पंथ का एक अध्ययन प्रकाशित किया। इस अध्ययन के लेखक समाजशास्त्र के तीन शोधकर्ता थे, जिन्हें सरकार द्वारा भारतीय दंड संहिता की इसी धारा के अधीन किए गए अपराध के आरोप में न्यायालय में न्यायालय के समक्ष लाया गया।
Akashvani
मुझे यह ज्ञात नहीं है कि इस आरोप का क्या हुआ। मेरे लिए यह उचित नहीं है कि मैं इस पर यहाँ टिप्पणी करूँ, क्योंकि यह मामला में क्या हुआ वो मुझे पता नहीं है। लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि इससे अनेक वैज्ञानिक, शिक्षाविद और शोधकता अति हतोत्साहित हो गए। उन्होंने अनुभव किया कि सरकार और समाज का एक वर्ग ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित वैज्ञानिक अध्ययन को बर्दाश्त नहीं कर पाया तथा उक्त अध्ययन के लेखों, लेखकों की अभिव्यक्ति को उनके विरुद्ध मुकदमा चला कर ठेस पहुंचाने का प्रयास किया गया। उन्होंने यह प्रश्न किया, क्या भारतीय दंड संहिता की इस धारा का प्रयोग एक ऐतिहासिक या वैज्ञानिक वैज्ञानिक अध्ययन के लेखक अथवा एक नए मत, नए विचार के प्रस्तावक की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को केवल इसलिए दबाने के वास्ते प्रयोग किया जा सकता है क्योंकि कुछ ऐसे संवेदनशील लोगों ने जिनका नज़रिया वैज्ञानिक नहीं है अथवा जो रूढ़िवादी है, इसका बुरा माना, इसका बुरा माना है और यदि यह धारा अभिव्यक्ति को इस प्रकार दबाने की इजाज़त देती है तो क्या यह असंविधान असंवैधानिक नहीं है? क्योंकि यह अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर अवैध रूप से लोक रोक ही रोक रोक ही तो लगा रही है। लेकिन जहां एक और न्यायालय ने संभवतः सरकार की इस शक्ति का समर्थन किया है कि वह लोक व्यवस्था के नाम पर संचार माध्यम की स्वतंत्रता पर पाबंदी लगा सकती है, वहीं दूसरी ओर न्यायालय ने अन्य सरकारी प्रतिबंधों के खिलाफ संचार माध्यम और पत्रकारों की को संरक्षण भी प्रदान किया है।
Akashvani संग्रहालय
न्यायालय ने अनेक मामलों में यह निर्णय दिया है कि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में विचारों के प्रचार की स्वतंत्रता भी शामिल है और यह स्वतंत्रता प्रकाशनों के बिक्री के आज़ादी से सुनिश्चित होती है।
इस स्वतंत्रता के लिए प्रकाशनों की बिक्री की आज़ादी प्रकाशन की स्वतंत्रता के रूप में अनिवार्य है। वास्तव में बिना बिक्री के, बिना प्रच, प्रचालन के प्र, बिना प्रचा बिना प्रचालन के प्रकाशन का कोई अर्थ नहीं रह जाता। इस संबंध में रमेश थापर के मामले में न्यायालय ने मद्रास राज्य में एक पत्रिका के प्रवेश और बिक्री पर लगे प्रतिबंध को अवैध करार घोषित किया था। न्यायालय ने सकाल न्यूज़पेपर मामले में उस विधान को भी अवैधानिक घोषित किया था जिसमें समाचार पत्र के मूल्य को इसके प्रकाशित पृष्ठों की संख्या संख्या से संबंध कर दिया था। इस मामले में न्यायालय ने यह फैसला दिया कि इस संदेहास्पद विधान के अंतर्गत समाचार पत्र के पास ये ही विकल्प रह गए थे, या तो वह समाचार पत्र के दाम उचित और सस्ते रखने के उद्देश्य से पृष्ठों की संख्या पृष्ठों की संख्या कमी करे और या फिर यदि ज़रूरी हो तो पृष्ठों की संख्या बढ़ाकर अधिक मूल्य वसूल करे। इन दोनों विकल्पों से ही समाचार पत्र की बिक्री पर असर पड़ असर पड़ जाएगी और इस प्रकार इससे वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की संवैधानिक गारंटी का उल्लंघन होगा।
ये Akashvani समाचार की रिकॉर्डिंग।
एक अन्य मामले बेनेट कोलमैन केस में भी न्यायालय ने अखबारी कागज़ के नियंत्रण की सरकारी नीति को इस आधार पर रद्द कर दिया गया, रद्द रद्द कर दिया गया कि उक्त नीति द्वारा पृष्ठ संख्या सीमित करके तथा नए समाचार पत्र और नए अंक निकालने पर पाबंदी लगाकर समाचार पत्रों के विकास और बिक्री को प्रत्यक्षतः प्रतिबंधित किया गया था। मैं यह भी बना बताना चाहता हूँ कि भारतीय कानून के अंतर्गत और जहाँ तक मुझे पता है दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी संवैधानिक कानून के आम सिद्धांतों के अंतर्गत वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर लगाया गया प्रतिबंध, चाहे यह विशिष्ट श्रेणियों के हित में लगाया गया हो, इसे लगाने की आवश्यकता से बेमेल नहीं होना चाहिए। इन दोनों प्रतियोगी हितों, राज्य की राज्य की लोक व्यवस्था आदि की सुरक्षा के रख रखाव में सामाजिक हित तथा वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता संबंधी नागरिक के अधिकार का मुक्त और अबाध स्वरूप से प्रयोग किए जाने में सामाजिक हित में संतुलन होना चाहिए। संतुलन करने संबंधी इस नाजुक कार्य को राजनीतिक विवेक की मदद से न्यायपालिका पूरा कर सकती है।
वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार को क्षीण नहीं होने दिया क्षीण नहीं होने दिया बना दिया जाना चाहिए, क्योंकि यह ऐसा सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानव अधिकार है जो न केवल मनुष्य की प्रतिष्ठा के लिए ही जरूरी है, बल्कि मानव व्यक्तित्व के पूर्ण विकास और समूची मानव जाति की प्रगति के लिए भी बहुत आवश्यक है।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
अतः इस अधिकार पर लगाई गई पाबंदी के औचित्य की बड़ाई से परख की जानी चाहिए और इस परख को अनिवार्य बनाया जाना चाहिए। इस संबंध में इंटरनेशनल कॉवेनेंट के अनुच्छेद 19 के खंड तीन में यह उल्लेख किया गया है कि यह अधिकार जितने लाभ के लिए बनाया गया है, इस पर लगाई जाने वाली पाबंदी से कहीं इसकी हानि और उससे अधिक नहीं हो जानी चाहिए। वर्ष उन्नीस सौ बावन में एक महान भारतीय न्यायाधीश ने यह टिप्पणी की थी, जिस अधिकार पर पाबंदी पाबंदी लगाई गई है उसका स्वरूप, इस पर लगाई गई पाबंदियों का मुख्य प्रयोजन, समाप्त की जाने वाली बुराई का विस्तार, पाबंदी लगाने में असंगता और तत्कालीन स्थितियां, इन सब बातों का न्यायिक निर्णय में उल्लेख किया जाना चाहिए। लॉर्ड विजरी, जो अंग्रेजी एक जज है, उसने भी एक केस में टिप्पणी एक केस में टिप्पणी करते हुए कहा, जब न्यायालय के समक्ष ऐसी पाबंदी का मुकदमा आए तो उसे इस बात की गहराई से जांच करनी चाहिए कि यह सुनिश्चित करने के लिए कितनी राहत जरूरी है कि ये पाबंदियां उस हद तक न लगाई जाए जो लोक आवश्यकता की ज़रूरत से पर हो। सर जॉन डोनाल्डसन और एक अंग्रेजी जज ने भी इस बात का ध्यान रखते हुए कहा है कि राष्ट्रीय सुरक्षा में जनहित के संरक्षण के लिए इंजंक्शन को जारी रखना आवश्यक नहीं है तथा जब वाक स्वतंत्रता में जनहित को उचित महत्व दिया जाएगा तो लोक आवश्यकता की ज़रूरत के अनुसार इसे और आगे बढ़ाना होगा। संचार माध्यम की स्वतंत्रता के संबंधित कुछ और मुद्दे का मैं यहाँ हवाला देना चाहता हूँ।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
पहला मुद्दा उस प्रतिबंध से संबंधित है जिसे भारत के संविधान के अंतर्गत वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में उचित स्वरूप से शामिल किया जा सकता है और मेरे विचार में मैं इस पर गंभीर बहुत गंभीर बहस और चर्चा होनी चाहिए। संविधान में यह व्यवस्था है कि कुछ एक विशिष्ट मामलों में जिनमें न्यायालय की अवमानता का मामला भी सम्मिलित है, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर उपयुक्त प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। किसी को भी यह अनुमति नहीं दी जा सकती कि वह वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अपने अधिकार का प्रयोग करके न्यायालय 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 की अवमानना और अवहेलना करे। लेकिन भारत में लंबे समय से यह विवाद चला आ रहा है कि न्यायालय की अवमानता किस किस बात में होती है, जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हम कहते हैं। भारत में इस निर्विवाद कानून माना गया है कि यदि कोई व्यक्ति न्यायाधीश पर बेईमानी अथवा भेदभाव या पक्षपात करने का लांछन लगाकर न्यायालय को आघात पहुंचाता है, फिर चाहे उसके द्वारा लगाया गया लांछन सच हो, सच ही हो और वह उसे सिद्ध करने की स्थिति में भी हो, तो यह उसके द्वारा न्यायालय की अवमानना करना ही माना जाएगा। कानून कहता है कि ऐसे मामले में सच्चाई कोई बचाव नहीं है। अवमानना करने वाले उस व्यक्ति को अपने दावे की सत्यता प्रमाणित करने की अनुमति नहीं दी जा सक नहीं दी जा सकती। वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का यह घोर उल्लंघन है। लेकिन अंग्रेजों के समय से ही भारत में अवमानना का यही कानून रहा है और हमें यह उनसे विरास उनसे विरासत में मिला है। न्यायालय की अवमानना के बारे में इस दृष्टि इस दृष्टिकोण दृष्टिकोण का आधार विलमट, एक जज विलमट हो गया सच अठारहवीं अठारहवीं शताब्दी में दी गई उस राय में मिलता है, जो राय बनाई तो गई थी लेकिन घोषित नहीं की गई थी। इन विद्वान न्यायाधीश ने, जो बाद में सामान्य दावों संबंधी मुख्य न्यायाधीश बन गए थे, यह कहा था, न्यायाधीश के निर्णय पर दोषारोपण करना सम्राट के राज्य के निर्णय पर दोषारोपण है। यह निर्णय देने में उसकी बुद्धिमत्ता और नेकियत नेकनियति को चुनौती है तथा आम लोगों में असंतोष फैलाना है। और जब कानून के प्रति लोगों की निष्ठा इस प्रकार डगमगा जाएगी तो यह स्थिति न्याय के मार्ग से सबसे अधिक घातक और खतरनाक रुकावट सिद्ध होगी। वो उसने कहा था ये।
वो will जस्टिस will Wilmut द्वारा व्यक्त की गई इस राय की जस्टिस फ्लेचर ने एक आयरिश मामले में कटु आलोचना की थी, लेकिन जैसे तैसे इसे भारत में स्वीकार कर लिया गया, संभवतः इसलिए कि भारत में न्याय की ब्रिटिश प्रणाली को अपनाया गया था। यह जानना ज़रूरी है कि अमेरिका में न्यायालय को आघात पहुंचाने जैसी कोई अवमानना नहीं है, वहाँ ऐसा कोई कानून नहीं है। भारत और अमेरिका दोनों देशों के लिखित संविधान है तथा इन संविधानों में वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार सहित मूल अधिकारों का स्पष्ट उल्लेख है।
Akashvani संग्रहालय रिकॉर्डिंग है।
इस बात को ध्यान में रखते हुए संभवतः यह अनुमान लगाया गया होगा कि भारत के न्यायालय ब्रिटिश पूर्वोदा पूर्व पूर्व उदाहरणों की तुलना में अमेरिकी पूर्व उदाहरणों को तरजीह देंगे। लेकिन भारत के उच्चतम न्यायालय ने अमेरिकन दृष्टिकोण नहीं अपनाया, क्योंकि इतनी क्योंकि इसकी राय में भारत में सिद्धांतों का निरूपण उच्च न्यायालयों तथा उच्च न्यायालय, जिसमें अधिकांशतः ब्रिटिश न्यायालयों के सिद्धांत अपनाए जाते हैं, के निर्णयों निर्णयों से होता है। भारत के उच्च न्यायालयों ने तो आज़ादी पह, से पहले ही यह दृष्टिकोण अपना लिया था कि अवमानना करने वाले आरोप की सत्यता बचाव की कोई दलील नहीं है। अवमानना करने वाला कथित दोषी व्यक्ति औचित्य का दावा नहीं कर सकता, नहीं सक, कर सकता था और उसे साक्ष्यों के द्वारा अपने आरोपों को सिद्ध करने की अनुमति नहीं थी। वस्तुतः इस बात को इस प्रकार लिया जाता था कि अपने को ही सही, अपने अपने को सही सिद्ध करने करने का प्रत्येक प्रयास अपमानता का एक और नया अपराध होगा। आज़ादी के बाद भारत के उच्चतम न्यायालय ने एक और मामले में इसी दृष्टिकोण को अपनाते हुए यह निर्णय दिया कि हो सकता है कि लेब कि लेबल संबंधी कार्यवाही के लाइबल संबंधी कार्यवाही में सत्यता और तथ्यात्मक औचित्य एक अच्छा बचाव हो, लेकिन अवमानता के कानून में शायद ही ऐसा कोई इंग्लिश या भारतीय मामला होगा जिसमें ऐसे बचाव को स्वीकार किया गया हो।
Akashvani संग्रहालय रिकॉर्डिंग है।
ऐसा ऐसा कोई भी मामला नहीं है जिसमें बचाव को स्वीकार किया गया हो।
उच्चतम न्यायालय को इस दृष्टिकोण को नकारने तथा वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अनुरूप अधिक युक्तियुक्त दृष्टिकोण अपनाने का एक उस मामले में अवसर मिला था जिसमें न्यायालय अपमान नियमन उन्नीस सौ बावन की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी गई थी। तथापि उच्च न्यायालय ने इस बारे में पुराना दृष्टिकोण ही अपनाया तथा उसी आधार पर वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार पर इस अधिनियम द्वारा लगाए गए प्रतिबंध को उचित ठहराया। मेरे विचार में, मेरा मंतव्य में, उच्चतम न्यायालय या तो यह दृष्टिकोण अपना सकता था कि सच्चाई एक बचाव है तथा इसलिए यह अधिनियम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार पर अवैध रूप से रोक नहीं लगा सकता, अथवा यदि पुराने फैसलों की यही के, के पुराने फैसलों को ही सही कानून माना जाता है तो अधिनियम द्वारा लगाई गई रोक अनुचित थी, ऐसा फैसला दे सकते थे। लेकिन उच्चतम न्यायालय ने यह अवसर गंवा दिया। परिणाम यह हुआ कि कानून सही है जो पहले से चल रहा था, अर्थात अवमानता की कार्यवाही में सत्य कोई बचाव नहीं है और वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक उचित है। यह जानना दिलचस्प होगा कि ऑस्ट्रेलिया के उच्च न्यायालय ने एक मामले में एक भिन्न एक भिन्न दृष्टिकोण अपनाया अपनाया है।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इस दृष्टिकोण को पूर्व अनुमति से लाई जस्टिस सेलमन की अध्यक्षता अवमानना के कानून संबंधी इंटरनेशनल डिपार्टमेंट कमेटी रिपोर्ट के लिए भेजा गया है। उसने कहा, यद्यपि न्यायाधीश की सत्यनिष्ठा को चुनौती देना एक बहुत ही असामान्य ही बात है, लेकिन ऐसा करना न्यायालय की अवमानना नहीं हो सकता। वास्तव में संबंध तथ्यों का प्रकाश में लाना एक लोक कर्तव्य है। ऑस्ट्रेलिया मामले में लिया गया, ऑस्ट्रेलिया मामले में लिया गया यह दृष्टिकोण वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के जो एक बुनियादी मानव अधिकार है, अधिक अनुरूप लगता है। मेरी समझ में नहीं आता कि सच्चाई से न्यायालय को कैसे आघात पहुंच सकता है और इसे क्यों दबाया जाना चाहिए। न्यायालय की प्रतिष्ठा कायम रखना ज़रूरी है, लेकिन इसका यह तात्पर्य नहीं कि कि चुप्पी लागू कर दी जाए और सत्य को दंडित किया जाए। क्या यह जन जनहित में होगा कि सत्य को दबाया जाए और एक अयोग्य न्यायाधीश द्वारा न्यायपालिका का सत्यानाश किए जाने को, को सत्यानाश किए जाने को सहन किया जाए? बम्बई उच्च न्यायालय के एक पूर्व मुख्य न्यायाधीश ने यह ठीक कहा था, उसने कहा था, प्रत्येक को यह स्वीकार करना होगा कि अंततः न्यायालिका में विश्वास की भावना न्यायिक कार्य है के आचरण पर ही निर्भर करेगी तथा आलोचना दबाने की असाधारण प्रक्रिया द्वारा लंबे समय तक बनावटी तरीकों का विश्वास पैदा नहीं किया जा सकता। इससे भी बढ़कर बात यह है कि न्यायपालिका को जनता के प्रति जवाबदेह होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए।
ये Akashvani की रिकॉर्डिंग है।
लोगों को यह जानने का अधिकार होना चाहिए कि राज्य की संस्थाएँ जिनमें न्यायपालिका भी शामिल है, कैसे अपना कामकाज कर रही है। इसकी कोई वजह नहीं है कि लोगों को न्यायपालिका की वास्तविक स्थिति से अनभिज्ञ रखा जाए। लोगों को यह जानने का अधिकार क्यों नहीं होना चाहिए कि अदालतों में कितने मामले विचाराधीन है और ये कब कब से विचाराधीन है तथा ऐसे कितने मामले हैं जिनमें सुनवाई हो चुकी है लेकिन निर्णय घोषित नहीं किए गए हैं। सुनवाई पूरी हो जाने के बाद ये निर्णय कब से घोषित नहीं कर दिए गए हैं। अदालतों ने प्रतिवर्ष कितनी पत्र याचिकाएँ स्वीकार की और उनके और उन और उनके क्या परिणाम रहे और ऐसे कितने दिन न्यायाधीश छुट्टी पर रहे जिन दिनों अदालतों खुल खुली थी और कितने न्यायाधीश कितने दिन जब अदालतों खुली है तब भी बाहर जाते हैं और काम नहीं करते हैं। ये ऐसे मामले हैं जिनके बारे में जनता को जानकारी होनी चाहिए ताकि न्यायाधीश न्यायपालिका की जवाबदारी को निर्धारित किया जा सके। लेकिन खेद है, न्याया न्यायपालिका ने जनता को इस बारे में अनभिज्ञ ही रखा है। प्रेस भी ऐसी सूचना प्रकाशित करने से कतराती है कि कहीं उसे इस कारण न्यायालय की अवमानना के आरोप में दंड न भुगताना पड़े। यह मत कि सत्य कोई बचाव नहीं है, स्पष्ट रूप से प्रेस की आज़ादी और पत्रकारों की सक्रियता पर अंकुश लगाता है। ऐसी स्थिति में जनहित में भी कोई टिप्पणी करने और सच्चाई को सा, सामने लाने से प्रेस हिचकेगी और इस प्रकार न्यायपालिका को जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं बनाया जा सकता, जिसका नतीजा यह होगा कि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक के साथ साथ लोक क्षति भी होगी।
Akashvani की रिकॉर्डिंग है।
क्या संसार क्या संचार माध्यम की स्वतंत्रता को न्यायाधीशों की संवेदनशीलता पर निर्भर रहने दिया जाए?
स्वतंत्रता को न्यायिक संवेदनशीलता और सनक पर निर्भर नहीं रहने दिया जा सकता। संविधान के इन दो मूल्यों, वाक और अभिव्यक्ति संबंधी स्वतंत्रता के अधिकार तथा निष्पक्ष न्याय के अधिकार को उचित प्रकार से संतुलित संतुलित और समायोजित किया जाना चाहिए। प्रेस और न्यायपालिका के बीच रिश्ते पर मेरे ये कुछ विचार थे। अब मैं प्रेस और विधायिका के बीच रिश्ते के बारे में कुछ चर्चा करूँगा। प्रेस की आज़ादी को विशेषाधिकार भंग के आधार पर विधायिका के हमले का भी भय बना रहता है। इससे यह प्रश्न पैदा होता है कि विधायिका और न्यायपालिका की वास्तविक सीमा और शक्ति क्या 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 है। यह सदैव एक विवादास्पद विषय रहा है कि प्रेस के उपयुक्त संरक्षण के लिए विधायिका द्वारा विशेषाधिकार विशेषाधिकार के प्रयोग किए जाने पर न्यायालय कहाँ तक अंकुश लगा सकता है। एक और अन्य मुद्दा जिस पर भी यहाँ कुछ चर्चा जरूरी है, उत्तर के अधिकार के बारे में है। कई बार किसी व्यक्ति को संचार माध्यम की स्वतंत्रता की मुक्त, अबाध और गैर जिम्मेदाराना कार्यवाही के विरुद्ध संरक्षण की आवश्यकता होती है। किसी भी व्यक्ति के बारे में समाचार पत्रों में कोई असत्य या भ्रामक सूचना प्रकाशित हो सकती है। उस व्यक्ति को इसका उत्तर देने का अधिकार अवश्य होना चाहिए और उसका यह उत्तर समाचार पत्रों में प्रकाशित किया जाना चाहिए। इंटरनेशनल राइट ऑफ करेक्शन संबंधी कन्वेंशन में इस अधिकार को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो स्वीकार कर लिया गया है, लेकिन ऐसे बहुत कम देश हैं जिन्होंने अभी इसकी पुष्टि की हो। लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर भारत सहित अनेक देशों में अभी इस अधिकार को मान्यता नहीं दी है। इसे राष्ट्रीय विधान के एक हिस्से के रूप में कानून बनाया जाना जरूरी है। इंग्लैंड में ऐसे लांछित व्यक्ति को उत्तर देने संबंधी कानूनी अधिकार प्रदान करने के लिए किसी सदस्य द्वारा एक विधेयक भी पेश किया गया था, लेकिन इस विधेयक को बहुमत से अस्वीकार कर दिया गया था। एक और अन्य मुद्दा जिस पर चर्चा की चर्चा जरूरी है, पत्रकार के सूचना स्रोत की गोपनीयता से संबंधित है। यह एक विवाद यह एक विवादा विवादास्पद प्रश्न है कि यदि कोई पत्रकार अपनी सूचना का स्रोत नहीं बताता है तो उसके लिए क्या संरक्षण उपलब्ध है। यह प्रश्न वर्ष 1972 में।
एक मामले में अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के समक्ष विचारार्थ प्रस्तुत हुआ था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रश्न की व्यापकता में न जाते हुए केवल इतना कहा कि पत्रकार को कोई ऐसा अधिकार नहीं है कि यह अपना स्रोत केवल अपने ही प्रयोग के लिए रखे और विशेष रूप से तब जब जबकि दांडिक मामलों में साक्ष्य साक्षी के रूप में प्रेस सामग्री की मांग की जाए।
ये Akashvani रिकॉर्डिंग है।
यह निर्णय केवल इतना ही संकीर्ण नियम निर्धारित करता है कि यदि किसी दांडिक मामले में प्रेस सामग्री की मांग की जाए तो पत्र, पत्रकार द्वारा इसे रोक कर नहीं रखा जाएगा। लेकिन अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने अभी इस बारे में कोई फैसला नहीं दिया है कि यदि सिविल मामले में साक्ष्य साक्ष्य के रूप में प्रेस सामग्री की मांग की जाए तो क्या परिणाम होगा। हालाँकि न्यूयॉर्क कोर्ट ऑफ अपील्स ने अपने एक निर्णय में यह मंतव्य व्यक्त व्यक्त किया है कि अगोपनीय सामग्री के मामले में भी पत्रकार को संरक्षण का संवैधानिक अधिकार है और यह सिविल मामले में भी ऐसी सामग्री को प्रकट करने से मना कर सकता है। New York court of appeals ने इस प्रकार राज्य संविधान द्वारा सौंपी गई प्रेस की व्यापक स्वतंत्रता संबंधी गारंटी पर अपनी आस्था प्रकट की है।